एक लड़की के साथ जबरदस्ती होती है पर उसके बाद वो किसी से भी बात नहीं करती है उसके साथ जो हुआ था इसके बारे में वो किसी को भी बताना नहीं करती है इस सबसे उसे खुद को बहुती ज़्यादा तकलीफ हो रही थी क्या इन सबसे उभर बाएगी या हम आज के हमारे मूवी Speak 2004 की एक हॉलिवोड ड्रामा मूवी में देखेंगे ये मूवी एक बहुती अच्छे से मैसेज के साथ आती है तो अन तक इस वीडियो को ज़रूर देखें अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज ज़े लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजे बिना किसी दरीके एक्स्परेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मैन क्यारेटर मिलिंडा को देखते है वो अपने मूव बर जैसे किसी ने उसे स्टीच कर दिया हो इस तरीके से पेंट कर रही थी उसकी मदर ने आकर देखा और उस पर वो गुस्सा हो जाती है पर उसे काम पर जाना था तो इस वज़े से उसे कुछ भी बात नहीं करती है पुरा समर वेद गया था मेलिंडा का बिहेविर इसी दरीके से था तो मदर इस बात को इकनोर कर देती है आज स्कूल का फरस्ट है वो नर्वस थी और जाने से डर रही थी आज एक नई लड़की स्कूल में आई जिसका नाम है हेदर मलिंडा उसे उतनी ज़्यादा लाइक नहीं करती है पर उस स्कूल में नहीं है उसे फ्रेंड की जरुवत पड़ेगी और उस वज़े से मलिंडा उसकी फ्रेंड बनने के लिए मान जाती है वो बहुत ज़्यादा बोलती थी तो मलिंडा को ज़्यादा बात करने की ज़रुवत नहीं बढ़ती इनकी स्कूल की टीम की लड़कियों ने मलिंडा को नोटिस किया था वो ज़्यादा कुछ भी बात नहीं करती इसके बारे में मैं बात में पता चलेगा आज अपनी क्लास ढूंडते हुए मलिंडा को ज़रा लेट हो गया तो उसके टीचर मिस्टर ने उसे एक वार्निंग दे देते हैं इनकी बाइलोजी की क्लास थी तो मलिंडा का लैप पार्टनर ये डेव बना डेव हमारा ये बहुत ही ब्रेव क्यारेक्टर है उसे जो लगता है ये पाथ वो कहे देता है इसी से भी नहीं डरता मलिंडा को अपनी बाइलोजी की टीचर बहुत ही अगली लगती है इसके बाद हम एक सीन देखते हैं जिसमें मलिंडा अपने समर ब्रेक के पहले अपने फ्रेंड्स के साथ एक पार्टी में चाह रही थी ये सीन हमें बीच-बीच में दिखते रहेंगे और हुआ क्या था इसके बारे में हमें पता चलेगा मलिंडा कैफेटेरिया में आई तो हर को इसका मज़ा कोड़ा रहा था तो वहाँ से हो चली जाती है हम देखते हैं कि उस रात पार्टी में मलिंडा बहुती ज़दा डिस्टब हो गई थी उसने पुलिस को कॉल किया था उस वज़े से सब लोगों को पार्टी से भागना पड़ा था कुछ लोग अरेज भी हो गई थे इसी वज़े से सारा स्कूल अब उसे हेट करता है उसके फ्रेंड्स भी अब अलग-अलग ग्रूप में चले गए थे इन्हें आर्ट सिखाने के लिए एक न्यू टीचर आये थे जिनका नाम था फ्रीमन फ्रीमन सबसे कहते है कि इसी क्लास में तुम अपने आपको ढून पाओगे अब इस मुमेंट पर तुम्हें क्या फिल हो रहा है इसके बारे में तुम्हें ड्रॉ करना है कोई भी अपनी फिलिंग्स बताता नहीं करकर दिखा वो बेसिक साथ ट्री बना देती है फ्रीमन ने कहा कि सिमिस्टर के खतम होते हुए इस ट्री में बहुत सारे चेंजेस आएंगे मलींडा की एक बेस्ट्रेंट थी जिसका नाम था रेचल ये भी उससे आज कुछ भी बात नहीं करती मलींडा ने अपसेट होकर अपने रूम में खुद को ढख लिया था उसकी मदर उसे देखती है पर मलींडा ने कहा कि सब कुछ ठीक है मदर हमेशा बहुत ही बीजी रहती थी तो मलींडा पर जादा ध्यान नहीं रख पाती है मलींडा ने रेलाइस किया कि लोग जादा उससे अब बात नहीं कर रहे है तो खुद बात करना अगर पन करते तो कितने टाइम तक वो रह सकती है उसकी फ्रेंड हेदर तो खुद बहुत जादा बात करते थी तो मलींडा को जादा बात करने की ज़रूत नहीं बढ़ती शायद आपके वेटे में कुछ भी स्कील नहीं है पर इस बात पर गुसा हो गया यह बात डेव को थोड़ी सी भी अच्छी नहीं लगती है उनके खिलाफ खड़ा हो क्या कहता है कि आप रिजिस्ट हो आपके खयाल है पुराने जमाने के इसी वज़े से आप यह सब भोल रहे मलिंडा ने वाश्रूम में गलत चीज लिखी तो इस वज़े से नेक उसका पीछा कर रहे थे पर स्कूल के क्लॉजेट में जाकर वो खुद को छुपा ले दिया अब हमें फिर से पार्टी का सीन दिखाय जाता है पार्टी में मलिंडा को एंडी ने अप्रोच किया था उस उस पर टीचर गुसा हो गए तो फिर से ओं क्लॉजेट में आके अपनी एक एक चीज वो वहां रखने लग जाती है पूरी स्कूल में उसे यही पर सेफ लगता था मलिंडा अपने फ्रेंड रेचल के ग्रूप के साथ लंच कर रही थी तो वहाँ वर एंडी आ जाता है उस पर सिर्फ तुम्हें ड्रॉप करना पड़ेगा उन्होंने कहा कि क्या तुम थैंस्किविंग पर बाहर जाने वाली हो मलिंडा कहती कि अब मैं बड़ी हो चुकी हूँ फ्रीमन कहता है कि मेरे बच्चे है पर फिर भी मैं कैंडी लेने के लिए जाने वाला हो हमारे अंदर क इनोसंस हमें कभी भी मरने नहीं देना चाहिए वो कुछ भी ड्रॉप नहीं कर पा रही थी तो फ्रीमन ने कहा कि एक ट्री इमेजिन करो जो मलिंडा को इमेजिन हुआ वह उसे ड्रॉप करने के लिए कहते है अब मलिंडा स्कुल में किसी से भी बात नहीं करती थी स्कुल क भी बता नहीं पाते घराने परे देखते उनकी मदर ने उनके खाने की सारी वाट लगा दी थी मदर को उसके काम से कॉल आया तो कहती कि आज राथ हम भारी जाएंगे अगली दिन आर्ट क्लास में मलिंडा टर्की की फोन्स लेकर आई थी फ्रीमन पुछते कि यह क्या है मलिं इसको भी कोई जान सकता है नेक्सिन में इनकी स्कुल में एक गेम था जहाँ पर मलिंडा जाती है उसके बीच एक लड़की बेटी थी उससे गहती है जिस पार्टी में तुमने पुलीस को भेजा था उस पार्टी में मेरा प्रदर भी था और वो अरेस्ट हो गया गेम चलत इंसिस्ट करता है तो इस वोजे से मान जाती है वो उससे अपनी गाड़ी में लेकर गया और वहाँ वर्खिस करने लग जाता है उसके साथ वो जवर्दस से इंटिमेट हो गया इस इंसिड़न की वज़े से मलिंडा ने पुलीस को कॉल किया था इसी वज़े से बहुत ही ज ने शायद इसी वज़े से वो डिस्टरब है मदर कहती कि तुम्हारे साथ आज जो भी हो रहा है फ्यूचर में तुम सब कुछ भूल जाओगी यह सब चीज़े मैटर भी नहीं करेंगी नेक सिन में हम देखते हैं कि जब क्लास चल रही थी तो रेचल को टीचर का उनका खुछ भी नहीं होता यह बाद मूवी हमें दिखा रही थी अपने बायलोजी की क्लास में मलिंडा को एक फ्रॉग को इंसीजन देना था यह वो कर निबा दी और उसे चक्कर आ गई थी डेव उसे फिर से होश में लाने के लिए हेल्प करता है नेक सिन में देखते है कि हेदर मलिंडा से बात कर दिया उसने कहा कि जब मैं स्कूल में न्यू थी तो तुमने मुझे बहुत हेल्प की थी आजकल तुम बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस रहती हो और मैं तुम्हारी फ्रेंड नहीं रह सकती तुम डॉक्टर के पास जाओ तुम्हें हेल्प की जर हो रहे थे तो इस बात से उसके पैरेंट्स गुस्सा हो जाते हैं उसे कहते हैं कुछ ना कुछ करकर तुम्हें अपनी ग्रेट्स अच्छे करने पड़ेंगे वरना तुम कॉलेज में नहीं जाओ पाओगी मलिंडा ने फिर अपनी टीचर नेक से बात कि बहुत करने के बहुत ही जादा गुस्सा हो गया उसे प्रिंसिपल के बास लेकर जाते हैं मलिंडा के बैरेंट्स को भी बुलाया कि अगर तुम्हें कोई बात अच्छे नहीं लगते तो उसके खिलाफ तुम्हें प्रोटेस्टों करना ही चाहिए पर तुम्हें बात भी करनी पड़ेगी सबको अपना पॉइंट बताना पड़ेगा इसके बाद कुछ टाइम बीद गया था आज वैलेंडाइन डे है मलिंडा नोटिस करती है कि उसकी फ्रेंड रेचल ये एंडी को डेट कर रही है ये बाद उसे बहुत डिस्टरब करती है आर्ट लास में मलिंडा की बेंडिंग बहुत अच्छी हो रही थी फ्रीमन ने उसे पिकासो का वक दिखाया तो नहीं लगता था कि मलिंडा भी उस तरीके से कुछ कर सकती है क्लास खतम हो जाने के बाद भी मलिंडा पेंट कर रही थी तो एंडी वहावर बहुत जाता है उसे बुछता है कि रेचल का पर है उसे सुनने के बाद मलिंडा घर पर आकर अपने क्लॉजेट में छुपकर जोर से चिला दिया इसके बास कोल में में इंटल हेल्थ टे था तो मलिंडा स्कूल में नहीं जाती है वो एक हॉस्पिटल में आ गए और एक एम्टी बेड पर उसो जाती है उसने हमसे कहा कि वेसे भी घर पर उसो नहीं पाते हमेशा उस रात के बारे में सोचती रहती है पूरा दिन बीद गया पर फिर भी मलींडा को किसी ने नोटिस नहीं किया था तो रात में घर पर आ जाती है अगले दिन मलींडा से मिलने के लिए हैदर आई उससे कहती कि मुझे तुमसे फ्रेंड़्शि चुकी थी उससे कहती कि तुम इस तरीके से मेरा यूज नहीं कर सकती उसे जाने के लिए खैती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो शायद एंडी उसे भी हड कर देगा उसके साथ जो हुआ था इसके बारे में उसे किसी ना किसी से तो बात कर रही ही थी वो फिर रेचल के पास जाती है उसने रेचल से पूचा कि क्या तुम और एंडी कपल हो रेचल कहती कि सब कुछ बहुत यह अच्छा चल रहा है मलींडा ने रेचल को बता दिया कि एंडी ने उसके साथ जबर्दस्ति की थी इस बात से रेचली मलींडा पर गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि तुम कर लिया था नेकसिन में देखते हैं कि मलींडा के फादर की जॉब चली गई थी तो अलग अलग जगा पर वो इंट्रिवु दे रहे था मलींडा उन्हें सहारा देती है यह दोनों मिलकर प्लांड करते हैं वो पहले हमेशा जैसे होती थी वैसे सब से बात करने लग गई थ नेकसिन में डेव मलींडा के पास आया वो कहता है कि एर बुक के लिए तुम्हारी साइन देतो मलींडा कहती कि मेरी फोटो किसने भी ली नहीं थी डेव कहता है कि मैंने ली थी मलींडा को देखकर बहुत यह अच्छा लगता है डेव नहीं से कहा कि आज रहा सब फ्रेंड ने जॉप छोड़ रहे थे फ्रीमन ने कहा कि इस तरीके से चुड़न को चैज करना है चीज मुझे अच्छी नहीं लगती हर को यूनिक होता है मलींडा उन्हें अपनी डिखाने के लिए लेकर जाती है पूरे से मिस्टर ने मलींडा ने बहुत सारी ट्रीज की चाहिए थी उसे फिर से जबरदस्ति करने लग जाता है मलिंडा एसेड की बॉटल लेती है और एंटी के आग में डाल देती है वो फिर भी उससे माने की कुशिश कर रहा था मलिन्डा की चीके सुनकर स्कूल की टीम की लड़कें उसे बचा लेती है टीम की एक लड़की के साथ भी एंडी ने जबरदस्ति की थी तो इस वज़े से उन्हें सब कुछ पता था ये सब बात फिर वो टीचर्स को पता देते है एंडी को जेल में जाना पड़ा मलिन्डा की मदर को जब बात पता चले तो उसे बहुत सपोर्ट करती है मलिन्डा भी अब सब कुछ बताने के लिए रेडी थी फाइनल योग खुद के लिए स्टैंड करने के लिए सीख गई थी ये मूवी हमें सिखा कर जाती है कि वर्ल्ड हमें कितने भी दबाने की कोशिश कर है पर जो चीज सही है उसके लिए हमें खड़ा रहना चाहिए